नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शुक्ला आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानकारी देंगे कि Pmjjby यानी प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना व Pmsby यानी प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना को कराना क्या अनिवार्य है? क्या जिनके भी खाते बैंक में हैं, जो भी बैंक के खाता धारक हैं, क्या सभी खाता धारकों के खाते में ये दोनों बीमा करना अनिवार्य है? इसी विषय पर हम आज आपको जानकारी देने वाले हैं कि क्या ये दोनों बीमा योजनाएं कंपलसरी हैं कि अगर किसी ने बैंक में खाता खुलवा लिया तो उसको ये बीमा लेना ही पड़ेगा, या फिर जिनका पहले से बैंक में खाता है तो क्या अगर उन्हें खाता चलाना है तो बीमा लेना ज़रूरी है, या फिर ये ऑप्शनल है, यानी कंपलसरी है या फिर ऑप्शनल है। तो इस पर भी जानकारी आप लोगों को देंगे। साथ ही दोस्तों, हम आप लोगों को यह भी बताएंगे कि आखिर बैंक की क्या मजबूरी है जिसकी वजह से वो आप लोगों के खाते में आप लोगों से बिना पूछे, बिना आपके साइन के, बिना आपकी जानकारी के आपके खाते में बीमा का पैसा काट देते हैं, जिससे बहुत ज़्यादा ग्राहक परेशान हैं। आज के समय में ग्राहक बहुत अधिक परेशान हैं, बहुत अधिक सरदर्द उनके लिए बीमा बन चुका है। जिसको पूछो वही ये बात कह रहा है कि बैंक ने मेरे खाते से बिना मुझसे पूछे मेरे खाते से चार सौ छप्पन रुपये काट दिए हैं। मुझे मैसेज प्राप्त हुआ तब मैंने जाना कि मेरे खाते से बीमा का पैसा कटा है, या फिर कोई बताता है कि मैंने पासबुक अपडेट कराया तब मुझे पता चला कि मेरे खाते से चार सौ छप्पन रुपये बैंक ने काट लिए हैं। चार सौ छत्तीस रुपये Pmjjby का प्रीमियम है और बीस रुपये Pmsby का प्रीमियम है, यानी कुल मिलाकर के आपके खाते से चार सौ छप्पन रुपये बैंक काट लेता है। तो आखिर बैंक की ऐसी क्या मजबूरी है, बैंकर की ऐसी क्या मजबूरी है कि वो आपको बिना बताए, बिना आपसे पूछे आपके खाते से पैसा काट लेता है। हालांकि भले ही जो ग्राहक होता है वो बैंक में कर्मचारियों से कुछ ना कह पाए, लेकिन जब वो बैंक से बाहर होता है, अपने गांव घर में होता है, तो वो हमेशा बैंकर को गाली देता है, बैंक को गाली देता है, जिससे बैंक और बैंकर दोनों की छवि धूमिल होती है। और उसके जो उसका बड़ा कारण है वो यही है कि बैंक उन्हें बिना बताए, बिना उनसे पूछे उनके खाते से पैसा डेबिट कर लेती है। इसकी वजह से भी बैंक की जो छवि है ग्राहक की नज़र में धूमिल हो रही है। ग्राहक ये सोचता है कि आखिर बैंक ने मेरे खाते से पैसे बिना मेरी सहमति के कैसे काट लिए। तो बहुत बड़ा सरदर्द बन चुका है Pmjjby और Pmsby का बीमा। बैंकर बिना पूछे खाते से पैसा काट ले रहा है, जिससे ग्राहक बहुत अधिक परेशान है। तो इस पर भी जानकारी देंगे आपको कि आखिर बैंकों की क्या मजबूरी है। साथ ही यह भी बताएंगे कि ये Pmjjby, Pmsby बीमा ऑप्शनल है या फिर कंपलसरी है। इसके अलावा यह भी बताएंगे कि क्या बैंक बिना आपकी सहमति के, बिना आपके साइन के, बिना आपके कंसेंट के आपके खाते से पैसा काट सकता है बीमा के या नहीं काट सकता है। अगर काट सकता है तो किस कंडीशन में काट सकता है, नहीं काट सकता है तो फिर काट क्यों रहा है, इस पर भी आपको जानकारी देंगे। इसके अलावा यह भी बताएंगे कि जिन लोगों के खाते में Pmjjby, Pmsby के बीमा चल रहे हैं, अगर वो लोग नहीं चलाना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं, तो किस तरह से वो लोग बंद करा सकते हैं और अपना पैसा रिफंड पा सकते हैं, इस पर भी जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, पूरी जानकारी आप लोगों को इन सभी विषयों पर विस्तार से दें उससे पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे इस channel A to Z banking information को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकान को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, सबसे पहले ये जान लेते हैं कि क्या बैंक को यह अधिकार प्राप्त होता है कि वो आपके खाते से जो बीमा के पैसे डेबिट करता है बिना आपकी जानकारी के, बिना आपकी सहमति के, बिना आपके साइन के, तो क्या उन्हें अधिकार प्राप्त है कि आपके खाते से वो पैसा काट सकते हैं, आपके खाते से पैसा डेबिट कर सकते हैं बिना आपकी जानकारी के, बिना आपकी सहमति के? तो दोस्तों, इसका जवाब है नहीं। बैंक बिना आपकी सहमति के आपके खाते से एक रुपये भी डेबिट नहीं कर सकता। यह अधिकार बैंक को नहीं प्राप्त होता है। इसके लिए सख्त आरबीआई की गाइडलाइन है कि बिना ग्राहक की सहमति के ग्राहक के खाते से एक रुपये भी डेबिट नहीं कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि आखिर बैंक की फिर ऐसी क्या मजबूरी है, बैंक किस आधार पर आपके खाते से पैसा काट लेता है। आप लोग बताते हैं, कमेंट करते हैं कि सर बैंक ने मुझे बिना बताए पैसे काट लिए हैं, मैंने किसी भी फॉर्म पर साइन नहीं किए हैं, बैंक ने मुझसे कभी भी ये नहीं बताया कि आपका हम बीमा कर रहे हैं और मेरे खाते से पैसे कट गए। तो दोस्तों, हम आप लोगों को बताना चाहते हैं ऐसा नहीं है। बैंक जो बैंकर है वो कभी भी अपनी कलम को नहीं फंसाएगा, अपनी नौकरी दांव पर नहीं लगाएगा आपके चार सौ छप्पन रुपये के चक्कर में, क्योंकि उससे तो कुछ भी उसमें नहीं मिलना है, उसकी तो सैलरी ही उसे मिलनी है, तो फिर वो अपनी नौकरी को दांव पर क्यों लगाएगा। जबकि आरबीआई के सख्त निर्देश हैं कि आप एक रुपये भी किसी भी ग्राहक के खाते से बिना उसकी सहमति के नहीं काट सकते, तो चार सौ छप्पन रुपये तो बहुत बड़ा अमाउंट है। आखिर बैंकर आपके खाते से बिना आपकी सहमति के क्यों काटेगा? हाँ, यहाँ पर एक होशियारी ज़रूर बैंकर करते हैं कि वो जब आप किसी भी काम के लिए बैंक जाते हैं, चाहे आप आधार सीडिंग के लिए जाएँ, के वाई सी फॉर्म सबमिट करने के लिए जाएँ, या पैसे विड्रॉल करने के लिए जाएँ, या फिर आप बैंक किसी भी काम के लिए जाते हैं, एटीएम लेने जाएँ, चेकबुक लेने जाएँ, किसी भी काम के लिए अगर आप बैंक जाते हैं तो वहाँ पर वो क्या करते हैं कि चुपचाप तरीके से आपको बीमा का फॉर्म भी उसी फॉर्म के साथ लगा देते हैं जहाँ पर आपसे साइन करवाना होता है। तो आपको लगता है कि मैं के वाई सी फॉर्म भर रहा हूँ, या फिर मैं चेकबुक का फॉर्म भर रहा हूँ, या मैं एटीएम का फॉर्म भर रहा हूँ। कुल मिलाकर के जो भी आप काम कराने गए हैं आपको लगता है मैं उस काम का फॉर्म फिल कर रहा हूँ, जबकि उसमें क्या करना होता है कि वो आपसे बोल देते हैं कि यहाँ साइन कर दीजिए, कि यहाँ साइन कर दीजिए, बस आपका साइन उन्हें मिल गया, यानी आपकी कंसेंट मिल गई। जैसे ही आपकी कंसेंट मिल गई, आपके खाते में बीमा लागू कर दिया जाएगा, क्योंकि बैंकर कभी भी बिना आपके साइन के, बिना आपकी कंसेंट के आपके खाते से पैसा डेबिट नहीं कर सकता। तो इसलिए उन्होंने चुपचाप तरीके से आपसे फॉर्म पर साइन ले लिया और उसके बाद बीमा चालू कर दिया। अब भविष्य में अगर आप कोर्ट भी जाते हैं या कोई केस करते हैं तो आपका वही फॉर्म वो आपको दिखा देंगे, वहाँ पर मौखिक बात नहीं मानी जाएगी कि आप कहेंगे मैंने बीमा नहीं कराया है, बैंक कहेगा आपने कराया है। अब बैंक से जब प्रमाण मांगा जाएगा कि इन्होंने कराया है तो बैंक वो फॉर्म प्रस्तुत कर देगा, ये देखिए आपका साइन है, साइन मैच कराया जाएगा, आपका साइन मैच होगा क्योंकि आपने ही किया है। तो इसलिए दोस्तों बैंक कभी भी बिना साइन के आपके खाते से बीमा नहीं करता है। हाँ, अब बात आती है कि आखिर बैंक ऐसा क्यों करता है कि ग्राहक को जानकारी नहीं देता है, चुपचाप तरीके से आपसे फॉर्म पर साइन करवा लेता है। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं बैंकर की भी मजबूरी है।
क्योंकि वित्त मंत्रालय भारत सरकार के निर्देश हैं कि सभी लोगों को बीमा से आच्छादित किया जाए। ये दोनों बीमा योजनाएं लोगों को की जाए, जो लोग इसके लिए एलिजिबल हैं, जिनकी भी उम्र है इस बीमा के लिए जो पात्र हैं, उन सभी का बीमा किया जाए। हालांकि कोई ऐसे निर्देश नहीं प्राप्त हैं कि कंपलसरी है, सभी को कराना अनिवार्य ही है, अगर नहीं कराएंगे तो आप खाता बंद कर दीजिए। ना ही आरबीआई की ऐसी कोई गाइडलाइन है, ना ही वित्त मंत्रालय की गाइडलाइन है। हाँ, ये जरूर मौखिक रूप से कहा जाता है कि सभी को बीमा से आच्छादित कीजिए, कोई भी व्यक्ति छूटने ना पाए। चूँकि अब वित्त मंत्रालय का निर्देश है तो बैंकर भी सोचता है कि चलो बीमा तो करना ही पड़ेगा, तो इसलिए वो चुपचाप तरीके से आपसे फॉर्म पर साइन करा लेते हैं और आपके खाते से बीमा एक्टिव कर देते हैं और आपके खाते से पैसा कटने लगता है। हालांकि ये दोनों योजनाएं भारत सरकार की हैं और बहुत ही अच्छी हैं। आपको चार सौ छप्पन रुपये में चार लाख रुपए का बीमा कवर मिल जाता है। चार सौ छत्तीस रुपये में आपको दो लाख रुपए का जीवन बीमा कवर मिलता है Pmjjby के माध्यम से, और बीस रुपये में आपको दो लाख रुपए का सुरक्षा बीमा मिलता है, यानी एक्सीडेंटल बीमा, जो कि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना है। तो अगर किसी व्यक्ति की एक्सीडेंटल डेथ होती है तो उसे चार लाख रुपए का क्लेम मिलेगा, दो लाख उसे Pmjjby का और दो लाख उसे एक्सीडेंटल का मिलेगा, यानी Pmsby का। तो कुल मिलाकर उसे चार लाख का क्लेम मिलेगा। वहीं अगर किसी व्यक्ति की सामान्य डेथ होती है तो उसे दो लाख रुपए का क्लेम मिलेगा Pmjjby का। तो कुल मिलाकर के योजनाएं तो दोनों अच्छी हैं, लेकिन अगर कोई नहीं चलाना चाहता है तो फिर ज़बरदस्ती उसके ऊपर बैंक ना थोपें। लेकिन बैंकों की मैंने मजबूरी आपको बता दी है कि वहाँ से निर्देश जो मिल रहे हैं इसके अकॉर्डिंग बैंक को भी चुपचाप तरीके से आपके खाते में लागू करना पड़ रहा है। नहीं तो बैंक को क्या पड़ी है कि आपकी नज़र में बैंक की छवि धूमिल हो, बैंकर को लोग गाली दें, उन्हें लोग कोसें, उन्हें नहीं पसंद है, लेकिन उनकी भी ये मजबूरी है जिस वजह से वो लोग कर देते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं कि अगर आपके खाते में बीमा चल रहा है, आप उसे बंद करना चाहते हैं, नहीं चलाना चाहते हैं, तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं उसके लिए क्या है कि आपके खाते से जैसे ही पैसा कटा है Pmjjby, Pmsby का, अगर उसके पंद्रह दिन के अंदर आप बैंक जाते हैं तो वहाँ पर आपका पैसा रिफंड होने के चांसेज काफ़ी ज़्यादा होते हैं। आपको एक एप्लीकेशन देना होता है शाखा प्रबंधक के नाम। आप सीधा सा एक ही फंडा है कि अगर आप ये लाइन लिख करके वहाँ पर देंगे तो आपके पैसा मिलने के चांसेज काफ़ी ज़्यादा हो जाएंगे। क्या लिखना है आपको दोस्तों, उसमें लिखना है शाखा प्रबंधक महोदय, मेरा दूसरी बैंक में Pmjjby, Pmsby पहले से ही चल रहा है, तो इस बैंक में करने का कोई भी मतलब नहीं है, क्योंकि अगर मेरे साथ कोई हादसा होता है, कोई घटना होती है, तो मुझे क्लेम सिर्फ एक ही जगह से मिलेगा और वो क्लेम मुझे वहीं से मिलेगा जहां पर मेरा पहले से बीमा है। तो आप उन्हें बता दीजिए कि अगर आप, आपके अगर एसबीआई में गए हैं तो आप उनसे बोल दीजिए मेरा पीएनबी में चल रहा है, पीएनबी में आपका चल रहा है तो आप बड़ौदा में बोल दीजिए। तो कुल मिलाकर मेरा कहने का मतलब ये है कि बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा है भी, मैं कोई ये नहीं बता रहा कि आप उन्हें झूठ बता दीजिए। बहुत सारे लोग हैं जिनका बड़ौदा में ऑलरेडी चल रहा है और एसबीआई में जाते हैं तो वहाँ भी कर देते हैं। पीएनबी में चल रहा है, एसबीआई में गए तो फिर कर दिया, एसबीआई में चल रहा पीएनबी में गए तो वहाँ भी कर दिया। तो कुल मिलाकर मेरा कहने का मतलब है कि लोगों के दो दो तीन तीन बैंकों में Pmjjby, Pmsby के नाम पर पैसे कट रहे हैं, क्योंकि बैंक को क्या पता, आप गए, आपका खाता पहले से आर्यावर्त बैंक में है या पीएनबी में पहले से है, तो वहाँ पर आपका पहले से बीमा चल रहा है और कट रहा है। आपने जैसे ही नया खाता एसबीआई में खुलवाया तो एसबीआई वालों को क्या मालूम कि आपका बीमा पीएनबी में चल रहा है, उन्होंने एसबीआई वाले खाते में एक्टिव कर दिया। तो ये बात आपको उन्हें बतानी होगी। तो जब आप वहाँ पर जाकर के बताएंगे कि मेरा बीमा किसी दूसरे बैंक में पहले से चल रहा है, कृपया इसे बंद कर दें और हमारा पैसा हमें रिफंड कर दें। अगर आप पंद्रह दिन के अंदर ये काम करते हैं तो आपका पैसा रिफंड मिल जाएगा। वहीं अगर आप कहते हैं कि मैंने कहीं भी फॉर्म पर साइन नहीं किए, मेरा कोई भी कंसेंट बैंक के पास नहीं है, मुझे पूरी तरह से याद है, मैंने किसी भी बीमा के फॉर्म पर साइन नहीं किया है, तो फिर आप बैंक चले जाइए, आप उनको एप्लीकेशन दे दीजिए कि मेरी बिना सहमति के आपने मेरे खाते से पैसे क्यों काटे हैं, कृपया हमारा पैसा मुझे रिफंड करिए, हमें पॉलिसी नहीं चलानी है। तो भी वो आपकी पॉलिसी बंद कर देंगे और आपका पैसा आपको रिफंड कर देंगे। लेकिन अगर आप पंद्रह दिन के बाद जाएंगे तो फिर चांसेज नहीं रहेंगे कि आपका पैसा आपको रिफंड मिल जाए। हाँ, पॉलिसी आपकी बंद हो जाएंगी, जिससे भविष्य में यानी नेक्स्ट ईयर आपके खाते से प्रीमियम की राशि दोबारा से रिन्यूअल में नहीं जाएगी, यानी डेबिट नहीं होगी। लेकिन इस वर्ष का जो पैसा कट गया है वो आपको रिफंड नहीं मिलेगा। तो कुल मिलाकर दोस्तों Pmjjby, Pmsby बीमा कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल है। आप चाहें तो करा सकते हैं, आप मना कर दें तो बैंक को अधिकार नहीं प्राप्त है कि ज़बरदस्ती आपके ऊपर बीमा की पॉलिसी थोपे। आप उनसे कह सकते हैं कि आप ज़बरदस्ती मेरे साथ नहीं कर सकते बीमा कराने को। आप ये भी नहीं कह सकते कि अगर आप बीमा नहीं कराएंगे तो आप खाता बंद कर लीजिए। ऐसा कोई भी सर्कुलर ना ही वित्त मंत्रालय के द्वारा जारी हुआ है, ना ही आरबीआई के द्वारा जारी किया गया है। हाँ, बैंक अपनी तरफ से आपसे कह सकता है कि अगर आप बीमा नहीं कराएंगे तो हम आपका खाता बंद कर देंगे। तो आप उनसे कह सकते हैं कि क्या आरबीआई या फिर वित्त मंत्रालय ने ऐसा कोई सर्कुलर जारी किया है कि जो व्यक्ति बीमा नहीं कराएगा उसका आप खाता बंद कर देंगे? तो ऐसा नहीं है, ये ऑप्शनल है। आप चाहें तो करा सकते हैं, आप ना चाहें तो नहीं भी करा सकते हैं, ये अनिवार्य नहीं है। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।